हेलो रिवेन, वेलकम बाक टो ओनलाइन स्टेडियों आज हम इस वीडियो में लेकर रहा हैं लूसें सब्जेक्टिव बुक से पेस नंबर 92-94 तो इस वीडियो को एंड तक देखें इसमें जो भी क्वेसन से काफी अच्छे हैं तो इंड तक देखें और क्वेसन्स को अटियों करें और बतेगा कितना सही कर पा रहे हैं चलिए सुरू करते हैं अगर आपने अभी तक जोइन नहीं किया तो आप भी जोइन कर सकते हैं जस्ट 29 रुपे में आपको ये कोर्स मिल रहा है 270 से जादा टॉपिक नोट्स दिया गया अलगलग टॉपिक पर और 6000 से जादा MCQ इसमें प्रोवाइड कराया गया और और भी इसमें नोट्स डाले जाएंगे क्योंकि मेंस के परपस है और इसमें कुछ इंपोर्टेंट जो पॉइंस है उसको कवर किया जाना है तो अगर आपने जोइन नहीं किया तो जोइन कर सकते कल इसका ओफर का लास्ट है जो कि 3 से 5 फैवरी दिया गया था तो जल्दी से जोइन करिए इसके अंतरगत नाइजिरिया नहीं आता है तो यहाँ पे हम आप्सन D को टिक करके आगे बढ़ेंगे निमलीखीत में से कौन दुनिया के सबसे बड़ी जील है दुनिया के सबसे बड़ी जील निमलीखीत में से बताए कौन से है तो यहाँ पे सही आंसर क्या बनेगा हम आप्सन B को टिक करेंगे कैस्पियन सागर कैस्पियन सागर आप्सन B बिलकुल सा योगा और नाम से लग रहा हुआ कि यह महा सागर है अचलि यह जील है इसको सागर क्यों कहा जाता है क्योंकि इसका जो चेतर फाल यो बहुत जाद है जादा होने की वज़े से इसको एक सागर का नाम दे दिया गया कैस्पियन सागर अचलि यह कैस्पियन जील ही है ठीक है तो यह द मंदी छेतर कौन कौन साय है। एक तो अमेरिका है। दूसरा कैनडा यानी सही आंसर आपसन D हो जाए गा। मीठे पानी की सबसे बड़ी जील है सुपीडियर जील। से सम्बधी छेतर कौन साय है। तो ध्याण रिगा टांगा नीका जील के समंधित बात करें तो सही आंसर क्या होगा option हम D को टिक करेंगो प्रोच सभी क्योंकि तंजानिया, जांबिया और जारी ये तीनों इसके अंतरगत आता है और टांगा निका जो जील है वो बिस्व की सबसे लंबी मीठे पानी के जील है superior जील सबसे बड़ी जील है लेकिन ये आपका मीठे पानी के सबसे लंबी जील है तो इसे आपको याद है, राइट? चलिए अगला questions, question number 5 निमलिकित जील और उसे समधी छेतर के समध में कौन सा मिलान साही है कौन सा मिलान साही है यहाँ पर मैंने वही चीज़ों को include किया इस पूरे वीडियो में जो exams के लिए important है बाकि आप book को रटते रहेंगे तो उसे कोई फैदा नहीं होता है वही चीज़ पढ़िए जो exams के लिए important है जो पूछे जाने की chances होता है, जो expected होता है मैं आपको homework देता हूँ ताकि आप अच्छे तरह किसोस को एक बार पढ़कर आएंगे और यहाँ पे आप वीडियो के दुरू revisions करेंगे तो आपको वह ज्यादा याद होता है क्या कह रहा है मिलान हमें करना बैकाल जिल का संबंध रूस से बिल्कुल सही इरी जिल का संबंध USA और कैनडा के सांथ बिल्कुल सही ओंटोरियो जिल का संबंध भी USA और कैनडा से है तो सभी के सभी बिल्कुल सही है तो आपसन डी विल भी राइट आपसर पेकाल जिल दुनिया के सबसे गहरी जिल है इसे याद रखेगा अगला प्रश्ण है, बिसो के प्रमुक परवत सिखर के सम्मंद में निम्ड में से कौन सा मिलान सही है, तो देखे कौन किसके साथ सही तरीके से मैच कर रहा है, कंचन जंगा, भारत और नेपाल बिल्कुल सही, लाहाद से नेपाल ये भी सही, राकापोसी, पाकिस्तान ये भ परवत सिखर का सम्मंद पाकिस्तान से होगा, ऑप्सन डी वी अराइट अंसर, ठीक है, रुडोल्फ जिल किस देश में स्तित है, रुडोल्फ जिल, रुडोल्फ जिल का सम्मंद हो जाता है केन्या से, और इसी के नाम से मिलता जूलता एक होता है रेंडियर जिल, रेंडि सागर से जो लगते हैं वो देश कौन-कौन से, तो मैंने आपको उस में बताया कि पांच देश लगते हैं, और वो उन पांच देशों का नाम क्या है? रूस, काज़किस्तान, तुर्कमेनिस्तान, अजरबेजान और इरान यानि इरान की सीवा से कैस्पियन सागर लगता है तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? आप्सन ए अगला प्रशनी के निमलिखित में से कौन सा जील जो है वो रूस में नहीं है रूस से समद्धित नहीं रखता है कौन सा जील ध्यान रखेगा आयर जील का समद्ध औस्टेलिया से आयर जील का समद्ध औस्टेलिया से लैडो का जील, ओनेगा जील और बैकाल जील ये तीनों आपका रूस से समद्ध रखता है हैं तो इन तीनों को याद रखेगा सब्सक्राइब जेल का समंद जो आउस्टिलिा से कि अगला प्रस्टने के टी टी Гाँ अ प्रस्म का जिल का संबनДरे राशना है ही जिससे हनीमून लेक नाम से भी जाना जाता है finished T sharing पेरू और बॉलिबिया तो option D हुआ correct answer ए और भी दोनो निमलीखित में से कौन सा कथन सही है निमलीखित में से कौन सा कथन सही है चले पढ़ते हैं बैकाल जिल के पुर्वी भाग में ब्यूरेट नामक जो की जन जाती पाई जाती है ब्यूरेट नामक जन जाती बिल्कुल सही है सबसे लंबी मीठे पानी की जील है सबसे लंबी मीठे पानी की जील है तो अगर आपने option E को ठीक क्या है तो आपने गलती की है क्योंकि सबसे लंबी पूछा जा रहा है correct answer होगा टांगा निका जील टांगा निका जील कहाँ पे इसका समधित छेत्रिक है है टांगानी का जो जील है तंजानिया जांबिया और जायरे यह ध्यान रखेगा तो सही आंसर हो जागा option C अगला questions निमलिकित में से कौन सा मिलान सही है कौन सा मिलान सही है विशू की सबसे बड़ी मीठे पानी की जील सबसे बड़ी मीठे पानी की जील होता है् वो creature सागर ढिए डोनों के डोनों बिल्कुल सब्री में से किसको परल ऑफ साइबेरिया का जाता है पर कि तो रइट hasn बनेगा गए कि बईकाल जील को कहते हम अपसन और क्वैपन चलिये नेच्टो इसंग्स्ट किस देश की सेमा कैस्पियन जील से नहीं मिलती है तो कैस्पियन जील से संबंदित पांच देशों के अंतरगत हम लोगों ने क्या-क्या नाम दिखा था अजरवेजान रूस तुर्कमेनिस्तान इसके अंतरगत यह आपका यूक्रेन नहीं आता है एक इरान आता है और एक ऐसे में सन्युक्तराज अमेरिका सी करेक्ट होगा अगला प्रश्नस अंसर कि विसव का सबसे बड़ा द्रिप कॉन्स है तो ऩाइट्सर क्या होगा। OptionC, Greenland, Medagascar किस महासागर मिस्तित है? तो हिन्द महासागर में यह यादREFT पूछा जाता रहता है, NextQuestion से कि हिन्द महासागर मिस्तित सबसे बड़ा द्विप कौन सा है, हिन्द महासागर मिस्तित सबसे बड़ा द्विप, तो Right Answer पहनी का OptionE, धियान रहााँ द्वीप है जो चत्यरफल होता है कितना है साथ लाक एकावन हजार जब जब कि मेरा गासकर तो यहां पे हम देख सकते हैं कि बॉर्टे जो इको टिक करेंगे और यह दोनों आपका हिंद महा सागर के ही द्वीब है चलिया आगे बढ़ते हैं और यह सुमात्रा और इमिड़नाओ जो देख रहे हैं यह आपको याद रखना है जो सुमात्रा वो भी आपका हिंद महासागर में ही पढ़ता है इंडोनेसिया है हिंद महासागर में आगे बढ़ते हैं को कि नेक्स्ट क्रेक्षोण निम्लिखित में से किस द्वीब को अगणी द्वीब का नाम से जाना जाता हैंicial कले में वेर किसा सभाएज़ांशार जाता किस द्वीब का प्राच्छी नम सेन्डविच द्वीब में इंहते हूग प्रसांत महासागर का हिस्सा है लुजोन तो राइट आंसर हो जागा ऑप्शन दी जपान का सबसे बड़ा दूप कौन सा है जपान का सबसे बड़ा दूप कौन सा है तो यहां पर राइट आंसर हमारा बनीगा खुनशु जो दीप है वो जापान का सबसे बड़ा दूप है खुनशु ठीक है उत्तर पस्चिम प्रसांत महा सागर में इस दीते लुजोन दीप समादी तैं जो की प्रसांत महा सागर से समानी ते और यह फिलिपीन्स में होगा, फिलिपीन्स ओप्जन बी, अगला कुसम्स की मिलनाव दॲीप संबन दीते, प्रसांत मासाघर में ये भी स्थीते, मिलन और ये आपका पढ़तेंस, ऐप्जन सी बिल्कूल सही आंसर है, फिलिपीन्स, कौन सा दॲीप इंडोनेसिया का हिर्द पुर्ण जावा बिल्कुल जहां सही आंसर कोर्ण अपशन कंशता है कि अगला कुछ आपार किस देश में थे तो ध्यान रहे गोंगे में आपका युएसइगा वासिंगण वासिंग्टन और इडाहू राजमेक के मद्ध ये फैला हुआ है करीब चार लाग बासटाजार पांसो वर किलोमेटर में चेतर में ये विश्थी थे तो यहाँ पे फिलाल युए से आप टिकर क्या आगे बढ़ सकते इंग ऑप्सन भी कोलो रेड़ो का जो पठार है वो किस देश में चेते हैं कोलो रेड़ो का पठार तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या बनेगा कोलो रेड़ो का पठार सन्युक्तरास अमेरिका ये बिल्कुल सही आंसर बन जाता है आगे देखिए अगला क्वेसंस की अनातूलिया का पठार य किस देशमें इस्थीत है ? Questions अक्सर ये ? अक्सर ये इस तरब से पूछ जाता है जैसे टरकी के army today and tick और torus radio के मद में कौन सा पथार इस्थीत है ये पूछ जाता है कि Turkey और torus के मद कौन सा पथार इस्थीत है Anatolia का पथार ये आपको याद रखना है चलिए आगे बढ़ते हैं, इसे हम लोग टर्की के पठार के नाम से यानि कि तुर्की के पठार के नाम से भी जानते हैं, अनातुलिया के पठार को, अभी सीनिया का पठार निम्लिकित में से किस देश में स्थेते हैं, अभी सीनिया का पठार, इथोपिया, इथोपिया विल तो दोस्तों आजा करते हैं कि आप लोगो ये वीडियो अच्छा लगा हुआ कल का होमक आप जान लीजे कहां से कहां तक पढ़के आना है 94 से लेकर के 97 तक कवर करकेगा 94 पेज में कुछ नेक्स क्लास में थैंक्स वाचिंग कीप वाचिंग कीप लाइनिंग हाफ गुड़ दे